Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal पर मुसीबत लगातार बढ़ती जा रही है। Kejriwal ED से लगातार भाग रहे हैं, वो ED के सामने पेश नहीं हो रहे हैं। उनका कहना है कि हम कट्टर ईमानदार लोग हैं, लेकिन दिल्ली की जनता को यह समझ ही नहीं आ रहा है कि जब आप पक्के तौर के ईमानदार लोग हैं तो फिर जांच की आंच से भाग क्यों रहे हैं। दिल्ली की जनता को वादा करने वाले कि जी हम आएंगे तो भ्रष्टाचार को पूरी तरह से खत्म कर देंगे, लेकिन उन्हीं लोगों ने भ्रष्टाचार की ऐसी पटकथा लिख दी है कि जिसने सुना वह दंग रह गया। ED की जांच से भागते Kejriwal को एक ही दिन में कोर्ट से ट्रिपल झटका लगा है। एक तरफ तो आप नेताओं के घर ED रेड कर रही है, तो दूसरी तरफ कोर्ट से भी Kejriwal के लिए बुरी खबर आ रही है। ऐसे में चौतरफा गिरने के बाद Aam Admi Party की छटपटाहट बढ़ती जा रही है और आपके नेता Modi सरकार और BJP पर यह आरोप लगा रहे हैं कि वो ED के जरिए Kejriwal को खत्म करना चाहते हैं। Aam Admi Party के पक्ष में जब कोर्ट का फैसला आता है तब आपके नेता कोर्ट के फैसले को आधार बनाकर BJP को घेरते हैं और जब कोर्ट से उनके खिलाफ फैसला आता है तब आपके नेता कहते हैं कि BJP Arvind Kejriwal की राजनीति को खत्म करना चाहती है। ऐसे में सवाल है कि Kejriwal और आपके नेता को क्या कोर्ट और कानून पर भरोसा नहीं है? क्या है खबर और कैसे Kejriwal को लगा है ट्रिपल झटका, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल ED से भाग रहे Kejriwal के खिलाफ ED ने शिकंजा कस दिया है। ED को पहुंची थी कि अपने आप को कट्टर ईमानदार नेता कहने वाले Kejriwal हमसे भाग रहे हैं, तो कोर्ट ने भी आदेश का चाबुक चला दिया है। दिल्ली की स्पेशल राउज एवेन्यू कोर्ट ने सीएम Arvind Kejriwal को 17 फरवरी को ED के सामने पेश होने को कहा है। Arvind Kejriwal लगातार ED के समन से भाग रहे थे, लेकिन कोर्ट ने कह दिया है कि आपको पेश होना है। वहीं Kejriwal को कोर्ट के समन पर Aam Admi Party ने कहा है कि वह कानून के अनुसार कार्रवाई करेंगे। आपने कहा कि हम अदालत के आदेश का अध्ययन कर रहे हैं और कानून के अनुसार कार्रवाई करेंगे। हम अदालत को सूचित करेंगे कि ED के सभी समन कैसे अवैध थे। इसके साथ ही Dhruv Rathee द्वारा बनाए गए भ्रामक वीडियो को भी शेयर करने वाले मामले पर भी उन्हें कोर्ट से तगड़ा झटका लगा है। इस मामले में Arvind Kejriwal को 29 फरवरी को राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश होना होगा। छह साल पुराने आपराधिक मानहानि केस में Kejriwal को पेशी का यह आदेश दिया गया है। Kejriwal को बुधवार को ही पेश होना था। हालांकि उनके वकील ने बजट में व्यस्तता की वजह से मुख्यमंत्री के लिए व्यक्तिगत पेशी से छूट की मांग की। अदालत ने Kejriwal के वकील की प्रार्थना को स्वीकार किया और 29 फरवरी को हाजिर होने को कहा। आरोप है कि Dhruv Rathee ने झूठी और अपमानजनक बातें कहते हुए वीडियो बनाया था, जिससे दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal ने आगे बढ़ाया। इस केस में Kejriwal को कोर्ट ने समन भेजा था। इसके साथ ही एक बार फिर Kejriwal के एक और तथाकथित कट्टर ईमानदार नेता Sanjay Singh को झटका लगा है। कोर्ट ने Sanjay Singh की जमानत याचिका खारिज कर दी है। मतलब एक के बाद एक कोर्ट से Kejriwal को तीन बड़े झटके लगे हैं। ऐसे में आने वाले समय में Kejriwal और आपकी मुसीबत बढ़ सकती है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।